Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक सिंगल कलर की डिज़ाइन का पैटर्न लेके आई हूँ। बहुत ही इजी है ये पैटर्न बनाने में। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर में इसको बना सकती हैं। लाइट कलर, डार्क कलर, हर कलर में ये डिज़ाइन बहुत अच्छे से आएगी। राइट साइड है देखिए इस पैटर्न का और ये है इसकी रॉन्ग साइड। तो इस पैटर्न को आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकती हैं। बच्चों के स्वेटर में, बड़ों के स्वेटर में, Cardigan, जैकेट, जहां भी चाहे आप इसको बना सकती हैं। Half sweater, full sweater, all over sweater या फ्रंट पार्ट में भी इसको डाल सकती हैं। तो चलिए इस डिज़ाइन को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें चाहिए टेन के मल्टीपल फंदे, ten plus ten plus ten plus six plus two extra edge stitch के लिए हम लेंगे तो हमारा ये पैटर्न सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने ten plus ten plus six plus two extra edge stitch का ले लिया है टोटल। यहाँ पे देखिए ten ten plus six plus two यानी टोटल ट्वेंटी एट फंदे मैंने यहाँ पे रखे हैं। बारह सिलाइयों का हमारा ये पैटर्न है। तो राइट साइड से हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे फर्स्ट रो। तो ये देखिए ये है हमारी एज स्टिच। इसके बाद से हम काउंट करेंगे तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, छः फंदे हमने सीधे बनाने हैं। इसके बाद ये चार फंदों में हमारा पैटर्न बनेगा। तो अब यहाँ ये जो चार फंदे देखिए, ये फंदा यहाँ आएगा, ये फंदा बाहर की तरफ जाएगा और ये फंदा यहाँ आएगा, ये फंदा बाहर की तरफ जाएगा। तो आप किसी भी तरीके से आराम से कर सकती हैं, जैसे भी आपको इजी हो। आप चाहें तो दोनों फंदों को ऐसे उतारिए। अब देखिए पीछे वाले फंदे को सबसे पहले हम अपने राइट हैंड की सिलाई पे लेंगे और आगे वाले फंदे को आगे की तरफ से ऐसे पीछे कर देंगे। इसको अब इस पे चढ़ा ले, लेंगे और दोनों ही फंदों को हम सीधा ही बुन लेंगे। देखिए इस तरीके से। अब इन दोनों में से भी पहला फंदा पहले बनाएंगे और सॉरी बाद वाला फंदा पहले बनाएंगे और पहला फंदा बाद में। तो आप इस तरह से भी इसको बना सकती हैं। देखिए सबसे पहले आगे की तरफ से पीछे वाला फंदा हम सबसे पहले सीधा बनाएंगे, फिर जो पहला फंदा है उसको हम सीधा बनाएंगे। तो ये है हमारे चार फंदे का डिजाइन।
अब ये एज स्टिच इन्हीं दस फंदों को हमको रिपीट करना है। अब देखिए फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। मैं जैसे बनाती हूँ वैसे आपको बता रही हूँ। मैं पीछे का फंदा पहले बनाऊंगी तो पीछे की तरफ से देखिए ऐसे पहले फंदे के बीच से सलाई ऐसे डालने के बाद ये पीछे वाला फंदा पहले बना लेंगे सीधा ऐसे। देखिए बहुत आराम से बन जाता है। अगर आपको दिक्कत होती है तो आप दोनों फंदों को सिलाई से उतारिए और फंदों को पलट दीजिए। और अब पहला फंदा इसको भी हम सीधा ऐसे बना देंगे। तो पहला फंदा अंदर की तरफ चला जाएगा और अंदर वाला फंदा पहले आ जाएगा। इसी तरह यहाँ भी पहले हम बाहर वाले फंदे को बनाएंगे, फिर अंदर वाले फंदे को, और इसको हम बनाएंगे ऊपर से। देखिए आगे की तरफ से पहले पीछे वाले फंदे को सीधा बनाएंगे, फिर पहले फंदे को सीधा, और दोनों ही फंदों को ऐसे सिलाई से उतार देंगे। अब बचा छह एक्स्ट्रा जो हमारा है, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, और ये हमारी एज स्टिच, इसको सीधा। रॉन्ग साइड से हर बारी हमको उल्टा बुनाई ही करना है, रॉन्ग साइड से कुछ नहीं करना है। जितने भी फंदे हैं सभी को हमको इस तरह से उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। तो ये है हमारी सेकेंड रो, तो इसको हम पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे इस तरीके से। पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट करेंगे। आपको जिस भी पैटर्न में बनाना है, जिस भी स्वेटर में बनाना है, बच्चों के बड़ों के, उसमें आप पहले फंदे को एडजस्ट कर लीजिए, फिर ये पैटर्न बनाना स्टार्ट करिए। तो देखिए ये हो गई हमारी second row. Third row, third row में हम सबसे पहले पहला फंदा एज स्टिच उतार लेंगे। इसके बाद हम बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ये हमारी एज स्टिच है। ये छह फंदे हमने सीधे बना लिए। अब फिर से इन चार फंदों की डिजाइन बनानी है। तो अब ये बीच वाला फंदा बाहर की तरफ आएगा और बाहर वाला फंदा बीच की तरफ। तो सबसे पहले देखिए आगे की तरफ से ये पीछे वाले फंदे को हमने सीधा बनाना है और पहले वाले फंदे को भी सीधा बनाना है और इन दोनों फंदों को सिलाई से निकाल देंगे। इसमें भी सेम करना है, पहले पीछे के फंदे को बनाएंगे फिर आगे के फंदे को। तो ये पीछे की तरफ से करेंगे। देखिए ऐसे ये पहले फंदे के बीच से ये ऐसे सिलाई निकाल के दो फंदे जो हैं इनके बीच में से ये सिलाई लेंगे और पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से सबसे पहले हम सीधा बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और इसके बाद आगे वाले फंदे को भी सीधा। तो ये हो गया हमारा पैटर्न। इन्हीं दस फंदों को एक बार फिर से रिपीट करेंगे। यहाँ हमारी एक डिजाइन कंप्लीट हो चुकी है। फिर से देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से चार फंदे को सेम बनाएंगे। आप दोनों तरीके से बना सकती हैं। आप चाहें तो दो फंदों को ऐसे सिलाई से उतारिए, पहले वाले फंदे को पहले लेफ्ट हैंड की सिलाई पे लेंगे और ये पीछे वाले फंदे को राइट से लेके ऐसे सिलाई पे चढ़ा लेंगे और दोनों को ही हम सीधा बनाएंगे। अब इन दोनों फंदों को भी ऐसे सिलाई से उतारिए, पहले पीछे वाले फंदे को और फिर ये पहले फंदे को ऐसे क्रॉस कर देंगे। इसको ले लेंगे सिलाई के ऊपर और दोनों फंदों को सीधा बना देंगे। तो ये है हमारी तीसरी सिलाई। दो डिजाइन यहाँ हमारी कंप्लीट हो गई। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः जो हमारे एक्स्ट्रा फंदे हैं और ये एज स्टिच। रॉन्ग साइड से फिर से हम पूरा उल्टा बिन के कंप्लीट करेंगे। तो पहले पहला फंदा उतारेंगे और सारे ही फंदों को इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे। ये हमारी फोर्थ रो है, चौथी सिलाई। सारे फंदे उल्टे उल्टे हमने बना लिए। अब फिफ्थ रो देखिए, फिफ्थ रो पूरा सीधा बनाएंगे। तो एज स्टिच को बिना बुने उतार लेंगे और सारी सिलाई हम इस तरीके से सीधा सीधा बना लेंगे। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है। चार सिलाइयों में हमने डिजाइन बनाई है, पांचवी सिलाई पूरी सीधी सीधी निकालेंगे। तो इस तरीके से पूरी सिलाई सीधी सीधी।
ये देखिए, छठवीं सिलाई फिर से पूरा उल्टा निकालेंगे। तो पहले फंदे को उतार के पूरी सिलाई उल्टा उल्टा, छठी सिलाई सिक्स्थ रो पूरा उल्टा उल्टा, तो इसको भी कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए छह सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। पैटर्न हमारा सेम बनेगा, लेकिन अब ये जो छह फंदे हमारे थे उनके बीच के चार फंदों पे हमारा ये पैटर्न बनेगा। तो जो एज स्टिच है इसको हम बिना बुने उतार लेंगे। और अब देखिए ये जो हमारे छह फंदे हैं स्टार्टिंग के, देखिए दो, चार और छः, तो इसमें से ये जो है ये इन चार फंदों में हमारा सेम पैटर्न बनेगा। तो अब सबसे पहले पहला फंदा बुन लेंगे। अब इन चार फंदों में से देखिए इस फंदे को पीछे ले जाना है, तो आप ऐसे सिलाई पर से ये दो फंदे उतार के इस तरह से देखिए लेके क्रॉस कर लीजिए, पीछे वाले फंदे को आगे कर देंगे और दो फंदे सीधे। अब इन दो फंदों को भी उतार के ऐसे ये देखिए बीच वाले फंदे को पहले और आगे वाले फंदे को बीच में ले आएंगे और दोनों को ही सीधा बनाना है। ये देखिए अब ये हमारा एक फंदा और ये चार फंदे की डिजाइन। तो अब फिर से हमने छह फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए यहाँ पे एज स्टिच एक सीधा बनाया, चार फंदे में हमने डिजाइन डाली है और अब हम ये देखिए चार फंदे में डिजाइन डाली है। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ये हमने सीधे बना लिए। तो देखिए यहाँ से ये हमारा फिर से एक सीधा बनाया, दो, चार, छः, आठ और ये दस, जो दस फंदे का हमारा पैटर्न है अब वो इस तरीके से बनेगा सातवीं सिलाई में। अब फिर से देखिए पीछे वाले फंदे को पहले हम पीछे से, मैं जैसे बनाती हूँ वैसे भी आपको दिखा दे रही हूँ, इस तरह से पहले, पहले सीधा बनाएंगे पीछे वाले फंदे को, फिर आगे वाले फंदे को सीधा। अब इसमें भी पहले पीछे वाले फंदे को लेकिन आगे की तरफ से सीधा और सीधा, छह फंदे फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः सीधा। अब देखिए इन चार फंदों में हमने डिजाइन बनानी है, तो सबसे पहले पीछे वाले फंदे को इस तरीके से सीधा बिनेंगे, फिर पहले फंदे को, पीछे वाले फंदे को ऊपर की तरफ से सीधा बिनेंगे और फिर आगे वाले फंदे को सीधा। ये एक फंदा सीधा और एज स्टिच को भी सीधा।
आठवीं सिलाई फिर से पूरा उल्टा उल्टा निकालेंगे। तो इस तरीके से देखिए पूरा उल्टा उल्टा बना लेंगे आठवीं सिलाई। ये देखिए आठवीं सिलाई यहाँ कंप्लीट हो गई। नौवीं सिलाई यानी कि नाइन्थ रो फिर से देखिए पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे जो हमारा एज स्टिच है, फिर एक फंदा हमने सीधा बनाया। अब इन चार फंदों के पैटर्न को फिर से रिपीट करना है। तो पीछे वाले फंदे को हम आगे लाएंगे तो ऊपर से ही आगे की तरफ से पहले पीछे वाले फंदे को बीनेंगे और फिर पहले फंदे को, और इन दोनों में से पहले पीछे वाले फंदे को पीछे की तरफ से ऐसे सीधा बनाएंगे और फिर पहले फंदे को। तो देखिए यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया। छह सीधा एक बार फिर से, तो दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए। अब इन्हीं दस फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। ये हमारा पैटर्न, बीच वाला फंदा आगे आएगा तो आगे की तरफ से देखिए सबसे पहले ये दूसरा फंदा, फिर पहला फंदा, दोनों को सीधा बना लिया। अब इन दोनों फंदों में से पहले पीछे की तरफ से पीछे वाले फंदे को सीधा बनाएंगे। देखिए आराम से बन जाता है इस तरह से। फिर पहले फंदे को छह फंदा सीधा, एक दो तीन चार पाँच और ये छः। अब चार फंदों का पैटर्न, ये देखिए दो ऐसे बनाएंगे और दो हम ऐसे पीछे की तरफ से इस तरह से, एक फंदा सीधा और एज स्टिच भी सीधी। टेंथ रो यानी कि दसवीं सिलाई फिर से पूरा उल्टा उल्टा, पूरा उल्टा उल्टा। ये देखिए टेंथ रो यहाँ कंप्लीट। इलेवेंथ रो फिर से पूरा सीधा सीधा, तो ये एज स्टिच है हमारा। इसके बाद पूरा सीधा सीधा, इलेवेंथ रो में कोई डिजाइन नहीं है, चार सिलाइयों में हमारी डिजाइन है और दो सिलाई हमारी सीधी सीधी है, यानी सीधे तरफ से सीधा और उल्टे तरफ से उल्टा। ये हो गई हमारी इलेवेंथ रो इस तरीके से। और ट्वेल्थ रो एक बार फिर से पूरा उल्टा उल्टा। तो ट्वेल्थ रो रॉन्ग साइड से जितनी भी सिलाइयाँ हम निकालेंगे सभी फंदों को उल्टा उल्टा ही बुनेंगे। तो इस तरीके से ट्वेल्थ रो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये बारह सिलाइयों का हमारा पैटर्न है। तो देखिए ट्वेल्थ रो उल्टा उल्टा, ये यहाँ पे हमारा ये पैटर्न कंप्लीट हो गया। अब फिर से यहाँ से हम पहली सिलाई रिपीट करेंगे तो एज स्टिच को बिना बुने उतारेंगे, फिर दो चार छः फंदे सीधे बीनेंगे और फिर इन चार फंदों में हम ये वाला पैटर्न यहाँ पे रिपीट करेंगे। तो इन्हीं बारह सिलाइयों को हम रिपीट करते जाएंगे तो हमारा ऐसा ये पैटर्न बनके कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये डिज़ाइन आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।